नमस्कार दोस्तों, आप जुड़ चुके हैं VOICE OF MP से और मैं हूं अब्दुल अली ईरानी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अपना पांचवा केंद्रीय बजट आज पेश किया संसद में और ये जो बजट है इसे सप्तर्षि बजट बताया उन्होंने। सात बिंदुओं को विशेष महत्व देकर ये बजट दिया गया है। ये बजट अभी बजट भाषण समाप्त हो चुका है। मैं अभी मौजूद हूँ चार्टर्ड अकाउंटेंट मित्तल साहब के यहाँ पर, इनसे बात करते हैं। चार्टर्ड अकाउंटेंट के लिए जो बजट होता है वो त्योहार के समान होता है और इसका बहुत बारीकी से वो विश्लेषण करते हैं। आइए समझते हैं बजट की बारीकियों को कि उनका बजट के मामले में क्या राय है और क्या कहना है। सर, स्वागत है VOICE OF MP में आपका।
आज का जो बजट केंद्रीय वित्त मंत्री माननीय सीतारमन जी ने पेश किया है, मेरे हिसाब से ये बजट भारत को जो विश्व की पांचवी जो बड़ी इकोनॉमी बनाई है उसमें अवश्य योगदान देगा। यह बजट मूल रूप से भारत को सही मायने में आधारभूत संरचना प्रदान करेगा। इससे प्रत्येक भारतवासी का विकास होगा और सही मायने में जो इस बजट की जो घोषणाएं हुई है वो बहुत ही उल्लेखनीय है। इन सभी घोषणाओं से निश्चित रूप से जो प्रत्येक व्यक्ति का फायदा होगा। इसमें जो सुधार किए गए हैं वो सभी सुधार संस्थागत और प्रक्रिया प्रक्रियात्मक किए गए हैं, ठोस सुधार किए गए हैं। जो जो खुद अपना व्यापार करना चाहते हैं, व्यापार को सरल बनाने के लिए जो उनने कोशिशें करी हैं, जो बयालीस केंद्रीय कानून में कमी करी है उनमें संशोधन करेगा, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस में जो उनने हेल्प करी है, मैं सोचता हूँ कि ये बहुत अच्छा है। आ, आगामी दिनों में व्यक्ति अपना खुद का जो व्यापार करेगा निश्चित रूप से उसमें उनको सहायता प्राप्त होगी।
सर, इस बजट में मुख्य रूप से जो बात सामने आ रही है कि सात लाख रुपए तक का इनकम टैक्स स्लैब के अंदर जो राहत दी गई, उसको लेकर आप क्या कहेंगे सर?
इनकम टैक्स में पिछले बजट के दौरान दो इनकम के स्लैब हो गए हैं। एक जो स्लैब है जिसमें किसी तरह से छूट नहीं मिलती है, अभी देखने में ये आ रहा है कि केवल उसी में सात लाख रुपए की छूट दी है। न्यू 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 रिजिम के जो उसमें है, उसमें जो पहले छः तरह की टैक्स स्लैब थी उसको पाँच परसेंट पाँच स्लैब में कराए, जो पच्चीस परसेंट वाली स्लैब को कम किया गया है और उसके स्लैब में भी चेंज करा है। हाँ, जो दो लाख पचास हज़ार की लिमिट थी उसको बढ़ा के तीन लाख किया गया है, इसका फ़ायदा सबको मिलेगा। स्टैंडर्ड डिडक्शन में जो वृद्धि की गई है उसका फ़ायदा सभी को मिलेगा। और जो नई नई जो टैक्स रिज्म अपनाते हैं, गवर्नमेंट की मंशा है कि लोग बाग नई टैक्स रिज्म में ज़्यादा से ज़्यादा कवर हों, उसको प्रोत्साहन देने के लिए इनने इस इस स्कीम में को और अट्रैक्टिव बनाया है।
सर, उद्योगपति जो हैं, जो वास्तव में मेहनत कर रहे हैं या रोजगार के लिए जो व्यापारी वर्ग हैं, इन सब के लिए आप क्या कहेंगे? इस बजट के माध्यम से किस तरह की राहत मिली और उनके लिए क्या रास्ते खुले हैं?
इस बजट में जो सबसे ज़्यादा गवर्नमेंट ने जो ध्यान दिया है वो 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 हर वर्ग के, हमेशा भारत कृषि प्रधान देश है, निश्चित रूप से सेवेंटी परसेंट लोग कृषि पे आधारित हैं, तो निश्चित रूप से ये तो करना ही है। जो कृषि पे आधारित जो एक्टिविटीज़ हैं उनको बहुत अच्छे से प्रोत्साहन दिया है और इस बार कोऑपरेटिव सेक्टर को भी बहुत अच्छा उनने प्रोत्साहन दिया है। क्योंकि अभी बजट की स्पीच ख़त्म हुई है, अभी हमने बजट को डाउनलोड किया है और और बातें अपन इस बजट की स्टडी के बाद भी निकल के आएगी।
सर, आईटीआर भरने के नियमों में भी आसानी की गई है।
केवल आईटीआर के भरने के नियमों में ही आसानी नहीं कही गई। पिछली बार तक सात तरह के फॉर्म होते थे, इस बार केवल एक नया फॉर्म करा है और और ये भी बोला है कि जो पान नंबर है उसी को बेस मान के दूसरी जो डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट में जो फॉर्म होंगे वो उसको उसको भी पान बेस कर दिया गया है। मतलब कहीं ना कहीं जो पूरे फार्म को जो एक यूनिफाई यूनिफॉर्म फार्म है, मतलब आपको हर डिपार्टमेंट के जो फार्म हैं वो वो निश्चित रूप से कुछ भरने में सरलता प्राप्त होगी। और केवल एक इनकम इनकम टैक्स को भी, इनकम टैक्स फार्म को भी सरल कर दिया है। सात फार्मों को आ, कुछ कम करके एक दो फार्म कर दिए हैं।
आपने सुना होगा शायद महिला सम्मान बॉन्ड भी लाया जा रहा है।
महीना महिला सम्मान बॉन्ड पे सात साढ़े सात परसेंट ब्याज है और एक अच्छी योजना है। इसी तरह से जो सीनियर सिटीजन्स की जो डिपॉजिट्स की लिमिट है वो पंद्रह लाख से तीस लाख कर दी गई है। जो मंथली बचत स्कीम में जो चार लाख पचास हज़ार थे उस उसकी भी लिमिट बढ़ा के नौ लाख कर दी गई है।
सीताराम जो निर्मला सीतारमण जी हैं, उन्होंने कहा कि ये जो बजट है इसके बाद भी और लगातार जो देश की अर्थव्यवस्था है वो सही और लगातार जो देश की अर्थव्यवस्था है वो सही रास्ते पर चल रही है। और क्या आपको लगता है ये बजट रेवड़ी बांटने वाला नहीं बल्कि ये आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में एक बेहतर कदम है?
बिल्कुल बिल्कुल बहुत ये ये जो माननीय वित्त मंत्री ने जो बजट पेश किया है, रियल मायने में भारत को बहुत ठोस एक आधारभूत संरचना के रूप निर्माण करने में जाएगा। देखो, सबसे अच्छा बजट उसको बोलते हैं जिसमें कैपिटल एक्सपेंडिचर को बढ़ावा मिले। आज रेलवे को भी काफ़ी अच्छा बजट एलोकेशन किया है, एग्रीकल्चर सेक्टर को भी बहुत सारे एलोकेशन दिए हैं। तो सबसे अच्छा बजट उसी को माना जाता है जो जो कैपिटल कैपिटल एक्सपेंडिचर पे बजट पे एक्सपेंसेस करने के लिए प्रोविधान रखा जाए। और मैं सोचता हूँ इस बजट में माननीय वित्त मंत्री ने कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए पर्याप्त प्रोविजन रखे हैं और परिस्थितियाँ भी पूरी अनुकूल है, जीएसटी का कलेक्शन भी बड़ा अच्छा है। तो मैं सोचता हूँ कि अवश्य जो वित्त मंत्री ने जो प्रपोजल रखे हैं वो वास्तव में पूरे होने जैसे लग रहे हैं।
तो आपने सुना चार्टर्ड अकाउंटेंट मित्तल साहब ने जो बात रखी है कि ये बजट जो है देश को आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में एक ठोस कदम है और इसी प्रकार के प्रयास सरकार की ओर से होने चाहिए। अब सवाल बस ये उठता है कि सरकार ने ये जो बजट बनाया है या बजट जो आज जारी हुआ है, इस बजट पर कितना अमल हो पाता है और इस दिशा में सरकार कितना ठोस ढंग से बढ़ती है। VOICE OF MP के लिए मेरे सहयोगी पवन राव शिंदे के साथ अब्दुल अली ईरानी।